हेलो डियर आल फार्मेसी एस्विरन जैसा कि आपको पता है कुछ ऐसे टॉपिक होते हैं जो कि लगबग हर एक फार्मा कमपटेटिव एक्जाम में वहां से कोश्चन बनने के चांसेज होते हैं तो उसी कड़ी में आज का जो हमारा टॉपिक होने वाला है वो बहुत ही प्या बनता ही बनता है तो इसी चोटे से टॉपिक को आज की वीडियो में हम सॉल्व करेंगे पूरे वीडियो में लास्त तक जरूर बने रहीएगा ताकि इससे रिलेटिड कोई भी आपको डाउट न रहने पहें और अगर आप हमारी शैनल पे नहीं है तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें पार्ट्स आप प्रिस्क्रिप्शन की बात कर ले उससे पहले हमें प्रिस्क्रिप्शन को समझना होगा प्रिस्क्रिप्शन होता क्या है प्रिस्क्रिप्शन को अगर हम आसान भासा में बात करें तो क्या होता है दवा की परची मतलब क्या होता है एक ऐसा और है जो कि pharmacist को direction देगा कि कैसे compound करना है कैसे dispense करना है और उस compounding dispensing के बाद patient को कैसे दवा समझा करके देनी है यह पूरा कह सकते हो RMP, pharmacist और patient यानि कि physician, pharmacist और patient के बीच में link provide करने का काम prescription कर दिया तो यह prescription से सबसे ज़्यादा question बनता है कि उसके कितने parts होते हैं और उस parts में क्या-क्या चीज़े important होती है उसी के regarding यह आपका video होने वाला है ठीक है तो सबसे पहले अगर हम बात करते हैं prescription के part की तो total आप याद कर लोगे आठ पार्ट होते हैं prescription में कितने होंगे आठ पार्ट होते हैं अब इन सभी आठो पार्ट को समझेंगे होते क्या है और उसके अ सबसे पहला पार्ट सबसे पहला पार्ट prescription में क्या होगा डेट किस डेट का prescription है मरीज किस दिन परामर्स लेने आया है यह डेट उसको रिप्रेजेंट करता है इससे एक systematic order बनाने के लिए help मिलती है और मरीज किस-किस दिन कह सकते हो उसको doctor को परामर्स लिया है उससे पता च address of patient ठीक है पहला डेट हुआ दूसरा name is six and gender address of the patient तीसरा होगा आरेख जी से हम क्या बोलते है सुपर description ठीक है उसके बाद चौथा पार्ट क्या होगा in description पाचवा पार्ट होगा subscription छटा पार्ट होगा signature सात्वा पार्ट होगा refill instruction और last में आएगा जो prescriber होगा उसका नाम उसका registration नमबर उसकी sign तो टोटल यह आठ पार्ट आपके prescription के इंतरगत देखने को मिलते हैं अब एक एक करके हम detail में समझे कि किस में क्या क्या चीजी होती है किसके लिए होती है कैसे होती है तो उससे परिज किस दिन परामर्स लिया है और एक systematic order बनाने के लिए date का होना जरूरी है ठीक है उसके बाद जो patient है patient का नाम होना चीए जैसे patient का नाम क्या है मौनू मौनू ने अपनी दवा यह कह सकते हो परामर्स डॉक्टर से लिया तो मौनू एक patient का नाम हो गया उसकी उमर मान ल लिखी जाती है साथी साथ बहुत से जगह आपका patient का weight भी लिखा जाता है और blood pressure वगर भी यहां पे लिखा जाता है तो वो additional है उसको भी आप देख सकते हो इनी सारी यानि की patient के detail के अंतरगता जाएगी उसके बाद पहला part हुगा date का दूसरा name and section address of the patient तीसरा part क्या होता है super description जिया इसको याद कर लीजेगा super description हमेशा दवा लिखने से पहले rx symbol से लिखा जाता है जिया rx symbol एक तरीके से क्या होता है prayer to jupiter बोला जाता है prayer to jupiter मतलब god of healing बोला जाता है jupiter को क्या बोला जाता है god of healing मतलब दवा लिखने से पहले rx को इसलिए लिखा जाता है ताकि हम मरीज को जल्दी स्वस्थ होने की कामना करते हैं या modern day में आप इसको क्या बोलते हैं take though take though नामक latin word से denote करते हैं जिसका मतलब क्या होता है you take मतलब आपको ये दवाएं लेनी है आपको ये नीचे लिखी होई जो दवाएं है उसको लेना है ये इसका मतलब होता है कि इसका rx यानि की super description का और ये हमेशा दवा लिखने से पहले लिखी जाती है तो rx यानि third जो आपका part हो गया वो super description हो गया अब चौथा part क्या होता है this is the main part of description यहाँ पे आप लिख सकते हो this is the main part of prescription क्यों main part बोला गया क्योंकि यहाँ पे दवाओं का नाम दवाओं का complete जो description होगा उसका strength होगा उसका कितनी quantity वगरा ये सारी चीज़े in description यानि की main part of description में लिखी जाएगी अब जैसे यहाँ पे आप देख सकते हो इसमें क्या है दवाओं का नाम रहेगा जैसे paracetamol किसी patient को 65 microgram की दी गई है और diclofenac 20 mg की दी गई है और lactose 12.1 mg की दी गई है starch 8 mg तो complete दवाओं का नाम इसमें यानि की in description के पार्ट में रहेगा तो यह चौथा पार्ट हो गया अब अगर हम बात करते हैं पांचवाँ पार्ट क्या होता है सब इस्क्रिप्शन जिया सब इस्क्रिप्शन भी जरूरी होता है क्यों यहाँ पर याद कर लिजेगा यह है direction to the pharmacist सब इस्क्रिप्शन की जहाँ पर बात आएगी तो सब इस्क्रिप्शन एक तरीके से फार्मस्स को डिरेक्शन बताता है कि किस रूप में दवा को देनी है मिक्श करना है या क्या करना है वो सब इस्क्रिप्शन में आ जाएगी चठा पार्ट आपका क्या होता है सिगनेचरा याद कर लिजेगा direction to the pharmacist पेसेंट को यह डारेक्शन बताता है कि दवा को कैसे एड्मिनिस्टर करना है, जैसे एक चम्मच खाना है, दिन में दो बार खाना है, खाने के बाद खाना है, खाने से पहले खाना है, खाली पेट खाना है, वो एक तरीके से पेसेंट को डारेक्शन देने का काम सिगनेचरा पार्ट में होगा ठीक है तो पाचवां आपका सब्सक्रिप्शन फार्मासिस को डारेक्शन दे रहा है और छटा सीगनेचरा पेसेंट को डारेक्शन दे रहा है आफ्टर जो सात्वां का रीफिल या रीनिवल इंस्ट्रक्शन यह किसलिए होता है जैसे पंदरा दिन की दव प्रिप्शन होगा दॉक्टर होगा उसका नाम रहेगा या उसका साइन रहेगा उसका रेजिस्ट्रेशन नंबर और उसकी मोहर वगरा जो रहती है आजकल तो जो आपका नर्सिंग ओम या हास्पिटल होता है उसका नाम उपर ही रहता है बाकी नीचे भी डॉक्टर की सकते हैं इन subscription में आपका मेन पार्ट का हुआ जिसमें दवाओं का complete आपका विवराड रहेगा सब subscription pharmacist को direction दिया कि कैसे mix करना है कि tablet देना है कि capsule देना है signature में patient in the patient को direction है कि कैसे खाना है इसको solve कर लिए और इसको याद कर लिए तो इससे हर एक pharma exam में एक से दो question हर बार बने है और आने वाले समय में भी इससे question बनते रहेंगे तो ये topic आज आपका clear होता है इसी तरीके से धेर सारे topic के videos देखने के लिए चैनल पे visit कीजेगा playlist वगरे को visit कीजेगा नए हो तो इससे subscribe जरूर कीजेगा और भी आपके जो भी response है जो comments है उसको भी comment box में जरूर बताईएगा books वगरे मांगाने के लिए description box भी check कीजेए मिलते हैं किसे अगले video में किसे अगले topic के साथ तब तक के लिए thank you so much all the very best